पेशाप UTI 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 आपने भी सुना होगा Urinary Trape Infection पेशाप के रास्ते में होने वाला 인्फेक्षन संक्रमन इससे कई लोग परिशान होते हैं जैसे कि क्या इसमें सिंटम लक्षन दिखते हैं आपको बार-बार पेशाप लगता है पेशाब जोर से लगती है लेकिन उतना पेशाब नहीं होता है इन सारे दिक्कतों में आप समझ नहीं पाते हैं कि कौन सी दवा लीजे, कौन सी दवा सबसे अच्छी है तो चलिए आज हम बात करेंगे UTI में यूज होने वाली दवा जो की आपको एक ही खुराक में बहतर महसूस कराएगी जो दवा है वो है हमारे नाइट्रो फेरंटॉइन नाइट्रो फेरंटॉइन आपके पेशाब के रास्ते में होने वाले संकरमन को ठीक करती है यूरिनेरी ट्राक इंफेक्शन को ठीक करती है नहीं सर्फ इतना बलकि आपके अगर सिस्ट है कहीं पे तो उस चीज को भी ठीक करेगी अरगर किडनी में कोई भी दिक्कत है तो उस दिक्कत के लिए भी नाइट्रो फेरंटॉइन को लिया जाता है ये आपको मार्किट में कुछ इन ब्रांट से मिल सकती है जैसे की निफ्टास, यूरिबेट ये कुछ इस तरह से दिखते हैं आपको बड़े ही असानी से फार्मसी स्टोर पे इन नामों से मिल जाएगी लेकिन आपको ये दवाइन बिन डॉक्टर के सलहा के नहीं लेनी है अगर हम यहीं पे इसके यूजिस के बात के रहें तो जैसे हमने बात की अभी कि ये हमारे पेशात के रास्ते में होने वाले इंफेक्शन संक्रमन में काम आती है साथी साथ अगर कहीं पे सिस्ट हो गया है खून के क्लॉट जम गये हैं इन दवा को ली जाती हैं साथी साथ अगर आपके किड़नी में कहीं पे इंफेक्शन हो गया है तो उन सारी दिक्कतों में भी नाइट्रोफेरंटाइन को लिया जाता है अगर हम इसके डोस की बात करें कि क्या इसकी सही खुराख है इसकी सही खुराख अगर हम adult की बात करें जो कि हमारे 19 से उपर के बच्चे हैं उनको ये खुराख इसकी 50 से 100 mg आप इसको दिन में दो बार दे अगर किसी बच्चे को ये दिक्कत होती है तो उनके वजन के हिसाब से इस डोस को दिया जाएगा 6 mg, 6 mg पर kg जितना वजन है उस हिसाब से 6 mg दिया जाएगा अब यहीं पे अगर हम बात करें कि क्या-क्या इस दवाई के sad effects हो सकते हैं आप इस दवा को लेंगे थोड़ी दिक्कते आपको देखने को मिल सकते लेकिन उन दिक्कते से घबराना नहीं है क्योंकि वो दिक्कते जादा समय तक नहीं रहने वाली हैं जैसे कि आपका जीमिच लाएगा, कोई समान रखके आप भूल जाएगे या फिर आपको बहुत जादा fever हो सकता है या फिर आपको diarrhea आपको lose motion हो सकता है लेकिन ये सारे दिक्कते सिफ दो से चार घंटे तक रहेंगी हमेशा के लिए नहीं रहने वाली हैं तो इसलिए आपको डरने की जरूरत नहीं है साथ ही आपको इस दवा को लेने के बाद कुछ चीजों का ध्यान रखना पड़ेगा जैसे की ये दवा पहली सबसे जरूरी बाद बिना डॉक्टर की सलहा के ना ले दूसरी बात ये दवा आप जब भी ने चाहे फार्मसी से ले चाहें आप इस दवा को खाएं आपको इसका नाम जरूर पढ़ना है आपको इसको सीधे सूरी की रोशनी से और बच्चों से भी दूर रखना है साथी साथ इसको ठंडी और सूखी जगह पे रखना है उम्मीद करते हूँ ये जानकारी आपके लिए मददगार साबित है होगी किसी तरह की और भी अमेजिंग वीडियो के लिए जुड़िये फार्मसी इंडिया मेडिसिन के साथ हैंक्यू